Computer networks में या NETWORKING में एक शब्द है packets, और ये packets आप हजारों बार सुनेंगे। तो ये packet का असली मीनिंग क्या होता है, इसको जानने की कोशिश करेंगे आज। शुरुआती दौर में अगर आपको packet समझना है तो आपने लेटर लिखा होगा, ईमेल किया होगा। तो जब आप एक लेटर लिखते हैं तो उस लेटर में क्या-क्या होता है? एक तो आप लिखते हैं किसको भेजना है, मतलब सेंडर का एड्रेस होगा। एक आप अपना एड्रेस लिखेंगे टू और फ्रॉम में, फिर यहाँ अंदर कंटेंट लिख देंगे और इसको भेज देंगे। तो ये जो फॉर्मेशन है यहीं से आया है, पोस्टल लेटर से ही ये बन के आया है कि ये packet है। आ, डोनाल्ड डेविस साहब ने, बहुत पहले की बात मैं कर रहा हूं, डोनाल्ड डेविस साहब है, उन्होंने ये शब्द कॉइन किया था packet, उन्होंने बनाया था या उन्होंने पहली बार बोला था। तो इसमें जो हेडर है वो आपका एनवेलप हो गया, इसके अंदर कंटेंट इसको हम पेलोड कह रहे हैं, और नीचे जो आप फ्रॉम लिखते हैं या आपका जो सिग्नेचर होता है उसे हम कह रहे हैं कि ये फुटर है। तो packet Computer Network में कुछ इस तरीके से ट्रैवल करता है। Packet को आप एक बेसिक यूनिट मान सकते हैं, जैसे एक सेंटीमीटर हो गया, इसी तरीके से आप बोलेंगे एक मिलीमीटर हो गया या मिलीग्राम हो गया, ऐसे बहुत सारी यूनिट्स हैं ना। तो COMMUNICATION की जो यूनिट है, बेसिक यूनिट, एक सोर्स से लेकर एक डेस्टिनेशन तक, इसको आप कह सकते हैं कि ये packets है। एक Network packet या इसको आईपी packet बोल सकते हैं, इंटरनेट प्रोटोकॉल packet. देखिए, अगर साइज इसका कोई फिक्स नहीं होता है, लेकिन कोई आपसे पूछ ले कि भाई इसका एक packet का साइज कितना होता है अमूमन, तो आप ये बोल सकते हैं हाँ 1500 बाइट्स का एमटीयू एक शब्द आएगा, आगे चल के डिस्कस करेंगे, 1500 बाइट्स का करीब ये होता है। लेकिन क्योंकि ये packet ट्रैवल कर रहा है, मूवमेंट में है, सेंडर से रिसीवर तक, यहां पर बात आती है यूनिट ऑफ डेटा आप किसमें लेंगे, तो वो होगा तकरीबन एक किलो, अ, बिट पर सेकेंड से लेकर 1.5 किलो बिट पर सेकेंड, इस तरीके से आप समझ सकते हैं, क्योंकि ये मूवमेंट में है, ये कोई चीज आपकी ऐसी नहीं है कि कहीं किसी मेमोरी में रखी है, ये वहाँ से यहाँ जा रही है। तो ये इंटरनेट, बल्कि इंटरनेट जो मेन है वो पैकेट स्विच Network ही है। जो आपके टीसीपी आईपी Network है वो आपका क्या है, transmission control protocol, internet protocol. उसमें जो packet के फॉर्म में चीजें जाती है, एनवेलप के फॉर्म में चीज जाती है, वही इसको पैकेट स्विच Network बनाता है। ओके, तो काम पूरा क्या हो रहा है देखिए, होता यह है कि यहाँ से एक packet जा रहा है, मैं उसको आपको पिक्चर से दिखाता हूँ। हुआ यह कि आपके पास एक पूरा packet था, या अब ये कहीं इंफॉर्मेशन थी, अब ये पूरी नहीं जा सकती। मान लीजिए आपका ये लिमिटेड है कि भाई इसका Network का बैंडविड्थ लिमिटेड है, तो अगर आपका Network का बैंडविड्थ लिमिटेड है, मतलब ये इतनी बैंडविड्थ है, इतना ही जा सकता है, तो जो packet है उसकी डिसअसेंबली असेंबली होती है, यानी कि इसको तोड़ा जाएगा और फिर इसको किसी भी रास्ते से भेजा जाएगा। Packet का फायदा यही है कि ये एक packet ऐसे जा सकता है और ऐसे करके पहुंच सकता है, एक packet यूं पहुंच सकता है। कहने का मतलब यह है कि आपने ये तीन भाग कर दिए, एक दो तीन, ये दूसरे दूसरे राउट से जाएंगे, रास्ते से जाएंगे और फिर ये यहां पहुंच जाएंगे, क्योंकि packet में टू और फ्रॉम लिखा हुआ है। तो packet यूज करने के बहुत सारे फायदे हैं। पहली बात यह है कि जो packets हैं या कहें packet स्विचिंग Network जो होता है, जो हमारा इंटरनेट है, उसमें अलग अलग पाथ से यहां से यहां जाना है, एक यूं चला जाएगा, एक यूं चला जाएगा, एक यूं चला जाएगा, तो डेस्टिनेशन पे वो पहुंचेगा, लेकिन अलग अलग राउट से भी जा सकता है। मान लीजिए एक राउट है और ये बहुत ज्यादा कंजस्टेड है, तो यहीं से अगर आप सब भेजने की कोशिश करें तो आपका आपका कंजेशन हो जाएगा। इसीलिए आप अलग अलग packet के राउट बना सकते हैं, इसमें packet अलग अलग राउट से जा सकते हैं। अगर मान लीजिए ये packet आपने भेजा और यहां नहीं मिला, तो आप इसको रीट्रांसमिट कर सकते हैं अगर ये पता लगा कि भाई वहां पूरा packet नहीं पहुंचा। इसके अलावा कोई भी, जैसे मैंने कहा ना कि अगर मान लीजिए आप यहां से भेजना चाह रहे हैं और ये कनेक्शन ही अभी लॉस्ट है या ये कनेक्शन है ही नहीं अभी, तब क्या करेंगे आप? तो यहां से भेज सकते हैं, इधर से भेज सकते हैं। यानी कि अगर कोई डैमेज या कंजेस्टेड Network है या पार्ट है, उसको बाईपास किया जा सकता है packet के द्वारा। और सबसे बड़ी बात, एक packet आप जब भेज रहे हैं तो इसमें इंक्रिप्शन या और भी तरीके हैं जिससे हम सिक्योरिटी डाल सकते हैं। तो ये बात हुई आपके packet की।